Hello everyone, welcome back to Organise Learning channel. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें। तो शिक्षा निदेशालय Delhi सरकार द्वारा दिनांक 15 नवंबर 2021 के लिए हिंदी की कार्यपत्रिका है, क्रम संख्या 109 ए, पाठ्यपुस्तक का नाम रिमझिम है, कक्षा पाँच के लिए कार्यपत्रिका और पाठ का नाम है स्वामी की दादी। विद्यार्थी यहाँ अपना नाम लिखेंगे और यहाँ अपने शिक्षक या शिक्षिका का नाम लिखेंगे। नमस्ते प्यारे बच्चों, आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ और खुश होंगे। प्यारे बच्चों, आपने पाठ स्वामी की दादी को ध्यान से पढ़ा है। आइए अब कुछ नया, रोचक और मज़ेदार सीखते हैं। तो नीचे दिए गए गद्यांश को ध्यान से पढ़िए और प्रश्नों के उत्तर दीजिए। स्वामी की दादी पाठ में दादी पोते के रिश्ते की मिठास को दर्शाती हुई एक प्यारी सी कहानी है। स्वामीनाथन की दादी अंधेरे गलियारे की बंद सी कोठरी में रहती थी। पांच दरिया, तीन चादरें, पांच तकियों वाला भारी भरकम बिस्तर, एक पटसन के रेशे का बक्सा और एक लकड़ी का छोटा सा बक्सा उनके सामान में शामिल था। एक रात भोजन करने के बाद स्वामी अपनी दादी की गोद में लेटा हुआ बहुत प्रसन्न महसूस कर रहा था। उसने दादी को राजम और मणि के बीच पहले दुश्मनी और फिर दोस्ती की कहानी सुनाई। वह अपने दोस्त राजम से बहुत प्रभावित था। तो ये थी हमारे कहानी का कुछ गद्यांश हमें दिया हुआ था। अब इस पर बेस्ड हम कुछ प्रश्न देखते हैं। पहला प्रश्न क्या है, पाठ स्वामी की दादी में क्या दर्शाया गया है? तो क्या दर्शाया गया है, तो इसका उत्तर आप यहाँ से लिखेंगे, स्वामी की दादी से लेकर और कहानी है तक लिखेंगे। इसमें क्या लिखेंगे आप कि स्वामी की दादी पाठ में दादी पोते के रिश्ते की मिठास को दर्शाती हुई एक प्यारी सी कहानी है। ये हो जाएगा आपका इस प्रश्न का उत्तर। अगला क्या है, स्वामीनाथन की दादी कहाँ रहती थी? तो देखो इसका उत्तर आप लिखेंगे यहाँ से स्वामीनाथन से लेकर और रहती थी तक। तो इसमें क्या लिखेंगे, स्वामीनाथन की दादी अंधेरे गलियारे की बंद सी कोठरी में रहती थी। ये हो जाएगा दूसरे प्रश्न का उत्तर। तीसरा क्या है हमारे पास, स्वामीनाथन की दादी के सामान में क्या-क्या शामिल था? तो इसका उत्तर हम लिखेंगे यहाँ पाँच से लेकर और शामिल था तक। तो क्या-क्या चीज़ें थी उनके सामान में? उनके पास थी पांच दरियाँ, तीन चादरें, पांच तकियों वाला भारी भरकम बिस्तर, एक पटसन के रेशे का बक्सा और एक लकड़ी का छोटा सा बक्सा उनके सामान में शामिल था। ये हो जाएगा तीसरे प्रश्न का उत्तर। ठीक है, चौथा प्रश्न देखते हैं अब। उस रात को भोजन करने के बाद स्वामी ने दादी के साथ क्या किया? तो क्या किया था उसने? कहानी सुनाई थी ना अपने दो दोस्तों की। तो यहाँ पे, यहाँ से लिखेंगे चौथे प्रश्न का उत्तर कि उसने दादी को राजम और मणि के बीच पहले दुश्मनी और फिर दोस्ती की कहानी सुनाई। तो यहाँ तक आप इसका उत्तर लिखेंगे, उसने से लेकर और सुनाई तक आप चौथे प्रश्न का उत्तर लिखेंगे। अब पांचवा क्या है? स्वामी अपने किस दोस्त से प्रभावित था? तो किससे प्रभावित था वो? राजम से। तो इसका उत्तर लिखेंगे यहाँ से, वह अपने दोस्त राजम से बहुत प्रभावित था। तो वह से लेकर और था तक ये हो जाएगा पांचवें प्रश्न का उत्तर। ठीक है, इस तरीके से आप पांचों प्रश्न के उत्तर जो है वो अपनी नोटबुक में लिखेंगे। अब आगे देखते हैं, आओ बातचीत करें में क्या है। प्यारे बच्चों, साथ दिए गए चित्र को ध्यान से देखिए। आपको क्या लगता है कि चित्र में दिख रहे बच्चे क्या बातें कर रहे होंगे? अनुमान लगाकर उनके संवाद यानी कि बातचीत को ऊंची आवाज़ में बोलिए और अपनी कॉपी में लिखिए। तो क्या बातें कर रहे हैं? मान लीजिए पहली लड़की जो है वो ये कह रही है कि देखो मैंने यह पेड़ लगाया है। तो दूसरी लड़की कहती है मैं इसे पानी देती हूँ, और ये लड़का कहता है कि हम मिलकर इसकी रक्षा करेंगे। तो आप ये जो संवाद है इसको ज़ोर ज़ोर से बोलेंगे और फिर अपनी कॉपी में लिखेंगे। और अभिभावकों के लिए सुझाव रहेगा कि बच्चों को अपने दादा दादी के साथ समय बिताने और उनसे कहानियाँ सुनने के लिए प्रेरित कीजिए। और इसी के साथ साथ कोरोना से बचने के लिए अपने हाथों को साबुन व पानी से नियमित रूप से धोते रहना है। तो आशा है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।